दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे 1971 में रिलीज़ हुई एक एक्शन ड्रामा मूवी का, जिसका नाम है rakhwala. और इस मूवी की लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं dharmendra, Leena Chandavarkar, vinod khanna, Rakesh Pandey, Madan Puri और केशव राणा। इसके अलावा इस फिल्म को डायरेक्ट किया है अदुर्ती सुब्बा राव ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर्स हैं टी गोविंदा राजन और एस कृष्णा मूर्ति। अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो इस कहानी की शुरुआत होती है दीपक कुमार यानी dharmendra से, जो अपनी बूढ़ी माँ और छोटे भाई सुरेश यानी राकेश पांडे के साथ रहता है। और फिर कहानी अपना असल रुख तो तब लेती है जब दीपक को बॉक्सिंग चेयरमैन ज्वाला प्रसाद यानी मदन पुरी नौकरी पे रख लेते हैं, जबकि दर हकीकत वो दीपक के सादेपन और ईमानदारी का फ़ायदा उठाना चाहते हैं। और उनके इस काम में उनका साथ दे रहा होता है श्याम यानी विनोद खन्ना। अब इसके आगे फिल्म की कहानी काफ़ी दिलचस्प हो जाती है, जहां कहानी से जुड़े बहुत से इंटरेस्टिंग प्लॉट ट्विस्ट आपके सामने आएंगे, जिन्हें जानने के लिए आप लोग ये फिल्म देख सकते हैं। अब बात करें इस फिल्म की डायरेक्शन के बारे में तो Rakhwala quality wise seventies era के हिसाब से काफ़ी यूनिक फिल्म है, जिसकी स्टोरी को डायरेक्टर ने काफ़ी अच्छे से नैरेट किया है। इसके अलावा फिल्म की स्क्रीन प्ले राइटिंग भी काफ़ी बढ़िया है, जहां फिल्म का फर्स्ट हाफ पहले सीन से ही स्टोरी के मेन प्लॉट पे फोकस शुरू कर देता है और साथ ही साथ कैरेक्टर्स को भी इस्टेब्लिश करता है, जबकि सेकंड हाफ में हमें एक ड्रामेटिक प्लॉट ट्विस्ट देखने को मिलता है, जो कहानी के दूसरे एंगल्स को भी कवर करता है। और ओवरऑल देखें तो इस फिल्म का स्क्रीन प्ले काफ़ी ग्रिपिंग अंदाज में लिखा गया है, जो हमें शुरू से लेके एंड तक कहानी से जोड़े रखता है। और बात करें डायलॉग्स राइटिंग की तो फिल्म की डायलॉग्स राइटिंग एवरेज साबित होती है, जहां इस फिल्म में काफ़ी यूजुअल कन्वर्जेशंस और डायलॉग्स का इस्तेमाल किया गया है, जो हमें कुछ खास या नया ऑफर नहीं करते। इसके अलावा फिल्म के एक्शन सीन्स काफ़ी शानदार हैं, जिन्हें काफ़ी अच्छे से एग्जीक्यूट किया गया है। और बात करें म्यूज़िक की तो फिल्म का म्यूज़िक भी काफ़ी बढ़िया है, जहां इस फिल्म के तकरीबन सारे गाने ही बेहद शानदार हैं।
अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो dharmendra इस फिल्म में काफ़ी स्मार्ट और हैंडसम नज़र आए और उन्होंने अपने किरदार को भी बेहद शानदार तरीके से निभाया और वो काफ़ी मैच्योर और सेंसिबल परफॉर्मेंस देते नज़र आए। और बात करें विनोद खन्ना की तो उनका किरदार भी काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में लिखा गया है और उन्होंने भी अपने किरदार को काफ़ी अच्छे से निभाया और आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी। और इस तरह के वेरिएशन वाले रोल्स ही विनोद खन्ना की एक्सपर्टीज़ हैं। इसके अलावा लीना चंदावरकर और मदन पुरी के साथ साथ फिल्म की बाकी कास्ट ने भी अपने अपने रोल्स में काफ़ी बढ़िया काम किया है। ओवरऑल देखा जाए तो rakhwala एक वेल स्क्रिप्टेड एक्शन मूवी है, जिसमें शानदार स्टोरी प्लॉट के साथ साथ आपको dharmendra और विनोद खन्ना का आइकॉनिक पेयर भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, rakhwala मूवी मैं आप सबको हाईली रिकमेंड करूंगा। आप सब भी इस शानदार मूवी को ज़रूर देखिएगा।